दोस्तों, computer expert बनना है, तो आपको computer की हर एक चीज की जानकारी होनी चाहिए, इसलिए ये वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूँ, जिसमें मैं आपको बताने आउला हूँ, keyboard के उपर, bottom row में, control के बाजू में होती है Windows की, जैसे कि आपको screen के उपर दिखाए दे रहा है, य अलग combination होता है, Windows D प्रेस करोगे तो अलग होगा, Windows 1, 2, 3, 4 प्रेस करोगे तो कुछ अलग combination होगा, इन सभी combinations को मैं बताने वाला हूँ, इस वीडियो के अंदर, जो आपको computer में expert बनाने के लिए help करेगी, तो अगर आप इंट्रेस टोड़ ये जानने के लिए, ये shortcut प्रेस shortcut की number one, अब इस shortcut की को प्रेस करके दिखाने से पहले मैं आपको बताओ कि ये shortcut की काम क्या करती है, जैसे computer screen की उपर मैं कुछ आपको दिखाना चाहता हूँ, लेकिन वो zoom करके मैं दिखाना चाहता हूँ, जैसे this PC का icon, तो मैंने यहाँ पर mouse pointer रखा, मैं keyboard के पर Windows बटन दबा यहाँ पर यह जूम होते दिखाई दे रहा है आपको, और माइनस करूंगा तो यह जूम माइनस हो रहा है, साथी में यहाँ एक magnifier का window open हो रहा है, कभी-कभी यह magnifier ऐसा taskbar पर मिनिमाइज भी रह सकता है यह window, तो यह magnifier जो है Windows प्लस बटन से यहाँ पर डिस्पले हो रहा ह लेकिन एक बात और याद रखिये मैंने mouse pointer यहाँ पर रखा है, यहाँ पर दिखाए दे रहा है 37 डौले फोल्डर पे, तो मैं इसे जूम करता हूँ तो यहाँ पर ही जूम हो रहा है, यादि माउस pointer को इसके लिए मैंने setting करके रखिये, और यह setting आपको भी पता होनी तो करना क्या है , आपको यहां पे सेटिंग का जो icon दिखाया दे रहा ने यह दिखिए यहां पर अभी मैंने वहां मौस पॉंटर रखा और Windows Plus किया आपको दिखाने के लिए, फिर मैं यहां पर सेटिंग पर क्लिक करूंगा, सेटिंग पर क्लिक करने के बाद यहां पर Go To Settings, दिखाए देरा है, Go To Settings में हम जाएंगे, और यहां पर हम क्या करेंगे, नीचे स्क्रोल करेंगे, दिखिए, यहां पर Smooth Edges वगरा, As It Is रहने दो, यहां पर Full Screen तो पहले रहना ही Shortcut Key No.2, Windows Plus R, यहां पर देखिए, मैं Keyboard की उपर Windows और R प्रेस कर रहा हूँ, यहां पर Run Command आ रहा है, इस Run Command में अप अलग-अलग Command दे सकते हैं, अलग-अलग Software स्टार्ट करने के, जैसे Notepad स्टार्ट करना है, तो Notepad की Command, यहां धेर सारे और भी Command होते हैं, जो कि Recently मैंने एक कमांड आपको बतायते हैं, मेरे Short Channel पे, Learn More Shorts पे बहुत सरे Command डाले है, मैंने यह Shutdown के ट्रीक वाले Commands, या पिर Shale.Shotup के Command, तो यह सारे Command का वीडियो देखना है, आप Learn More Short Channel को विजिट कर सकते हैं, शॉर्ट वीडियो के लिए, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी है, लेकिन य Short Cut की Number 3, इस Short Cut की की जरी है, हम टास्बार की उपर जो अप्लिकेशन से उन्हें एक्सेस कर सकते हैं, जैसे यहाँ पे टास्बार की उपर दिखाए दे रहा है, Microsoft Edge, Control Panel और भी आपको यहाँ पे अप्लिकेशन दिखाए दे रहे, इन एप्लिकेशन को मैं एक्सेस करना चाहता मतलब कौन से एप्लिकेशन मुझे जाना है, वो मैं डिसाइड कर सकता हूँ, राइट और लेप्ट आरो से एंटर बटन से उसे मैं स्टार्ट कर सकता हूँ, इन एप्लिकेशन को आप Windows T से तो करी सकते, साथ मैं एक और Short Cut की मैं बता देता हूँ, Windows 1 अगर आप प्रेस करते टास्क बार के एप्लिकेशन एकसेस होते हैं, तो यह Short Cut की नमबर 3 और 4 मैंने एक साथ बताई, जो कि है Windows T और Windows 1, 2, 3, 4, अब बढ़ते है Short Cut की नमबर 5 की तरफ, तो हमने टास्क बार के ओप्शन तो एकसेस कर लिए, अब मुझे टास्क बार के ओपर राइट साइड के सारी चीज़े यहां से आप कर सकते है, Windows B प्रेस करने के बाद आप इन्हें एकसेस कर सकते है, Short Cut की नमबर 6 इस Short Cut की में मैं आपको बताऊ कि अगर आपने Chrome ब्राउजर या कोई एप्लिकेशन यहां पे फूल स्क्रीन पे रखाए, तो उस एप्लिकेशन को आपको रिश्ट प्रेस कर सकते है, Short Cut की नमबर 7 इस Short Cut की में आप Windows left और right arrow की को प्रेस करके देखो, Left प्रेस करती ही, यह एप्लिकेशन आपको दिखाए दे रहा है, जो पूरे फूल स्क्रीन पे था, वो left पैनल में आ चुका है, और अगर मैं से Windows right arrow प्रेस करता हो, तो यह right side में आ जाएग तो Windows left और right arrow भी प्रेस कीजिएगा, और दिखिएगा क्या होता है, Short Cut की नमबर 8, अगर आपको Windows में कोई फाइल सर्च करनी है, तो आप simply Windows S प्रेस करोगे, और S प्रेस करने के बाद यहाँ पे सर्च बॉक्स मिलेगा, जिसमें आप फाइल का नाम सर्च कीजिए, जैसे मैं जल्दी करो नाम से एक फाइल बनाई थी, यह एक Excel का एडिन से है, जो कि मैंने बनाया था, तो यहाँ पे आपको दिखाए दे रहा है, जल्दी करो 3.0 नाम का यह फाइल मुझे मिल गया, और यह कहाँ पे स्टोर है, यह भी यहाँ पे दिखाए दे रहा है, Windows S से, Short Cut की नम बटन भी प्रेस कर सकते है, इनी मिनिमाइज करने के लिए, जैसे यह एप्लिकेशन से यहाँ पे ओपन है, तो Windows M प्रेस करते ही, यह सारे के सारे मिनिमाइज हो जाएंगे, राइट, Short Cut की नमबर 10, अगर आपको T ब्रेक लेना है, तो आप अपने कम्पीटर को लॉक कर जा Short Cut की नमबर 11, Windows Tab, इस Short Cut की से आप जितने भी ओपन एप्लिकेशन है, उनमें स्वीच हो सकते है, जैसे मैं एक एप्लिकेशन से दूसरे एप्लिकेशन में स्वीच होना चाहता हूं, तो यहां से मैं स्वीच हो सकता हूं, जैसे आपको दिखाए दे रहे है, यह Camera Recording का अप् ब्लोग की यहां पर है, जैसे मैंने विजित कर लिए यहां का कुछ version, इन्डिया.in, ऑर इस ब्लोग की आपकेशन के कुछ content मुझे कि लेने हैं, इस ब्लोग में स्पोस मैंने एकक्शल का कुई blog विजिट कर लै और मुझे यहां के जैसे ऐख कुछ content कापी करने हैं, तो य जैसे आप यहाँ पे content को copy करते जाएंगे, जैसे मैं यह content को copy किया, control C, फिर उसके बाद control C, इसको copy किया, फिर यहाँ पे कुछ content छोड़ दिये, यहाँ पे copy किया, control C, अब आप Windows V प्रेस किजिए, clipboard में सारे content आपको यहाँ पे दिखाई देंगे, clipboard, Windows V, याद रखी है, clipboard में सारे content store होते है, Windows V से हम clipboard को access कर सकते है, shortcut की number 13, यह बहुत simple है, अगर आप अपने computer में file explorer को access करना चाहते है, तो Windows E को प्रेस कीजिए, जैसे Windows E प्रेस करते हो, file explorer आजाता है, आप अपनी files को यहाँ से access कर सकते है, Windows E, shortcut की number 14, यह है Windows P, जैसे आप Windows P प्रेस करोगे, आप आपको दिखाए देगा, project अगर आपको select करना है, मतलब आपके PC को आपने project करने किया है, तो आपको PC की screen दिखानी है, या उसको duplicate करना है, या उसको extend करना है, या second screen only दिखानी है, इसमें क्या होता है, कि जब आपने computer को आप दो monitor या projector करते हो, तो उस time पे आप Windows P प्रेस कर कि ये select कर सकते कि इसी monitor का वहाँ पे duplicate दिखाना है, या फिर एक और desktop वहाँ पे अलग सा दिखना है, क्योंकि यहां से मैं कुछ screen जैसे मैं कुछ link के यहाँ पर type करना चाता हूँ, तो मैं extend वाला option select करूँगा, और extend वाले option से क्या होगा, इस desktop को एक और display मिल जाएगा, जहा कि सभी teacher के लिए use हो सकता है, जैसे आप windows डबलू प्रेस करते हो, यहां पे आप देख सकते है, full screen snip भी आप ले सकते है, और whiteboard भी आप यहां पे enable कर सकते है, मैं full screen snip लेता हूँ, और यह जो screen है, उसका full screen यहां पे scan हो के आ चुका है, और यहां पे आप मार्क कर लेके इसे highlight और यहां पे आपको दिखाय दे रहा है, आप इसे erase कर सकते है, और फिर यहां पे कुछ चीजे mark करना चाते है, और यह तो यह ज़रूरी हो सकता है, अगर आप कुछ चीजे पढ़ाना चाते हो, तो यह screenshot लेके भी आप दिखा सकते है, या फिर whiteboard भी इस्तमाल कर सकते है, windows जबलू की मदद से, शौटकर की नमबर 16, windows print screen, इसे दबाती ही, एक screenshot यहां पे आजाएगा, जो भी window open है, उसका screenshot आएगा, बेसिकल अभी यहां पे desktop है, तो इसका screenshot निकल गया, अब मैं windows e-press करूँगा, फाइल explore में जाओंगा, और यहां पे pictures folder जो है आपका, उसमें यहां यहां पे screenshot folder में आपको यह screenshot नीचे मिल जाएगा, यहां पे आप देख सकते हैं, नीचे screenshot आपको मिल गया, तो आप quickly कोई screenshot लेना चाहते हो, तो windows print screen आप दबा सकते है, शौटकर की नमबर 17, यह है windows U, जिससे display setting open हो जाती है, जैसे आप यहां पे देखोगे, display setting आचुके है, जिसमें आप display का percentage कम जाता करना चाहते है, या फिर personalize करना चाहते है, show animations in windows, या फिर transparency बंद करना चाहते है, यह देखिए, transparency मैंने बंद की, तो यहां पे आपको दिखाए दे रहे है, windows transparency में क्या impact हो रहा है, ऐसे अलग-अलग settings यहां से आप चेंज कर सकते है, windows U, display के लिए shortcut की number 18, windows K, इससे आप Bluetooth devices access कर सकते है, यह देखिए, मेरे जो Bluetooth devices यहां पे आपको दिखाए दे रहे है, यह access हो रहे है, अगर आपका laptop है, तो inbuilt Bluetooth तो आपके laptop में होता है, लेकिन अगर आपका desktop है, तो आपको यहां पे Bluetooth के कोई devices नेजर नहीं आएंगे, क्योंकि उसके लिए आपके desktop पे Bluetooth dongle लगाना पड़ेगा, जो की screen पे मैं दिखा रहा हूँ, कुछ इस तरह से रहता है, और यह अगर आप लगा तो इसका driver इस्टाल करते हो, तो आप Windows K बटन प्रेस करके आप wireless headphone के connections आपको दिखाए दे रहे है, वो मैं यहां से connect कर सकता हूँ, Windows K प्रेस करने क यहां पे उपर एक आपको बार दिखाए दे रहा है, जिसमें आपको capture नाम का option दिखाए दे रहा है, जिससे आप screen recording कर सकते हैं, लेकिन एक मिनीट रुकिए, अगर मैं यहां पे capture पे click करता हूँ, यहां पे screen recording का option दिखाए दे रहा है, यहां पे बिल्कुल highlight नहीं सकते है, यहां पे मैंने recording start किया, यहां पे recording अभी stop करूँगा, यह देखिए recording यहां पे हो रहा है, आपको दिखाए दे रहा है timing, यानि कि यह कोई भी applications है, तो उसी को यह record कर सकता है, लेकिन यहां पे desktop का screen record नहीं होगा, Windows Z से आप screen recording कैसे कर सकते हैं, यह मैंने आपको बता लेकिन इससे बताने से पहले यह video अच्छा लगा है, तो लाइक शेयर और कमेंट कीजिए, और अगर आपको मेरे teaching style पसंद है, तो description में मेरी website की लिंक है, जहां से आप ISO certified courses से सीख सकते हैं, और इसके अलवा मेरे और भी channel है, जैसे learn more है, real tutorial है, complete technology तो आप देखी रहे हो, औ Excel tutorial है, इन सभी channel की links मैंने description में दीती, जरूर चेक आउट कीजिए, तो फिलाल shortcut key number 21 दीखे, यह पे मैंने Microsoft Edge browser open रखा है, और इस browser में Windows F1 प्रेस काता हूँ, तो यह पे आप देख सकते हैं, नया tab, Microsoft Edge browser में यह पे open होते जा रहे है, नया tab एक्सेस करने के लिए Windows F1 आप प्रे subscribe कीजिए, अगले सोम और को शाम को पाच बज़े मैं फिर से मिलूंगा, description में जितनी भी links है, चेक आउट जरूर कीजिए, इस वीडियो के अंदर जो shortcut keys मैंने बताई, उसकी practice file description में दीए, चेक आउट जरूर कीजिए, बाई बाई